नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम मोहित है और आप सभी का मेरे YouTube channel Tech Support में स्वागत है। दोस्तों, आज हम जानेंगे कि कैसे हम Windows 10X Emulator को अपने Windows 10 Pro machine में इंस्टॉल कर सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले हमें गूगल पे टाइप करना होता है Windows 10X download. तो फर्स्ट लिंक जब ओपन करेंगे तो आपका ये लिंक ओपन होगा। यहाँ पे आप जाएंगे तो Windows 10X डाउनलोड करने से पहले सबसे पहले इसकी आपको मिनिमम कॉन्फ़िगरेशन बताएगा जो कि आपके सिस्टम पे होनी चाहिए। इसके लिए आपका 64 bit Windows 10 Pro Enterprise और एजुकेशन वाला ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होना चाहिए। इसके अलावा हार्डवेयर रिक्वायरमेंट्स भी होती हैं जो कि इंटेल CPU 4 कोर और डेडिकेटेड 40 एमुलेटर और एट जी बी रैम होनी चाहिए और फोर जी बी तो मिनिमम है, फिफ्टीन जी बी हार्ड डिस्क और आपका ये डेडिकेटेड वीडियो कार्ड रिकमेंडेड भी होती है, डायरेक्ट एक्स इलेवन और W D D M two point four graphic drivers और लेटर। तो बायोस के अंदर भी आपका, अ, second level address translation S S flat और डेप है जो डाटा एग्जीक्यूशन प्रिवेंशन भी अनेबल होना चाहिए और साथ ही साथ आपका वर्चुअलाइजेशन भी अनेबल होना चाहिए। और आपका एड रिमूव प्रोग्राम के अंदर जब जाएंगे प्रोग्राम फीचर्स में, वहाँ पे आता है turn Windows turn off on off. मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पे अगर आप क्विज डॉट सी पी एल करेंगे तो यहाँ पे आपका हाइपर we की ऑप्शन भी अनेबल होनी चाहिए। इसके साथ ये देखिए जैसे मेरा अनेबल है तो आप अगर नहीं है तो आप क्लिक करके अनेबल भी कर सकते हैं। करने के बाद ये आपकी मिनिमम रिक्वायरमेंट है। उसके बाद आपके दो ऑप्शन होते हैं, एक विंडोज Microsoft एमुलेटर हमें इंस्टॉल करना पड़ेगा और उसके अंदर हमारी Windows 10X की एमुलेटर की इमेज इंस्टॉल होगी। तो दोस्तों सबसे पहले हम इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ओपन स्टोर आएगा, Microsoft स्टोर से ही ये सारा कुछ डाउनलोड होगा। तो देखिए इस तरीके से आपका Windows 10X Microsoft store में सर्च करेगा। अब जैसे कि मेरा आ गया, अब इसमें हमें गेट पे क्लिक करना है। गेट पे ही क्लिक करके ये आपका वहाँ से कनेक्ट करेगा। तो अगर आप साइन इन करना चाहें तो साइन इन कर सकते हैं, नहीं तो आप नो thanks पे भी क्लिक कर सकते हैं। तो साइन इन के लिए आपकी Microsoft की आईडी की रिक्वायरमेंट होती है। दोस्तों अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये लॉन्च करना है, इंस्टॉल हो चुका है, the this product is installed. तो हमें लॉन्च पे क्लिक करना है। लॉन्च पे क्लिक करते ही ये आपका ओपन होगा और यहाँ पे ऑटोमेटिकली हमारी जो इमेजेस होती हैं जो हमें इंस्टॉल करनी होती है वो यहाँ पे शो कर जाएगा। अगर आप यहाँ पर जाते हैं तो देखिए यहाँ अगर यहाँ पे भी आप क्लिक करेंगे तो यही सेम इमेज इसके ऊपर डाउनलोड हो जाएगी। बट अभी हमें, हमें डायरेक्टली इस पे सर्च करके दिखा रहा है। तो हमें जो जो हमें इमेज लोड करनी है, अभी लेटेस्ट वन जो है one nine five seven eight point zero है, तो हम वो करते हैं। इस पे इंस्टॉल पे क्लिक कर देते हैं। इंस्टॉल पे क्लिक करते ही ये आपसे फिर से लॉगिन आईडी मांग सकता है, तो आप लॉगिन आईडी डाल ही देते हैं इसमें हम, तो आपको कनेक्ट करेगा Microsoft के उससे। तो हेयर मैं आपकी आईडी डाल देता हूँ जो कि मेरी Microsoft के साथ रजिस्टर्ड है। तो यहाँ पे साइन इन कर दिया है। सो यस नेक्स्ट। तो यहाँ पे अब इनिशियलाइज करके यहाँ पे आपका एमुलेटर की इमेज डाउनलोड होनी स्टार्ट हो जाएगी। दोस्तों यहाँ पे अब डाउनलोड होना स्टार्ट हो चुका है। अभी मैंने यहाँ पे लैन पे कनेक्ट कर दिया है क्योंकि वाईफाई पे थोड़ा सा स्लो चल रहा था। तो अभी ये डाउनलोड जैसे ही पूरा होगा तो मैं इस वीडियो को दोबारा से रिज्यूम करूंगा। Let me pause this video. Welcome back दोस्तों। देखो दो, देखा दोस्तों आपने यहाँ पे हमारी इमेज डाउनलोड हो गई है। अब हम इसे हम क्लोज कर सकते हैं और अभी हम इस पे दोबारा जाएंगे और इसको सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे हमारा ऑप्शन भी दिखा रहा है कि Windows ten, 10X emulator और आपका ये प्रोसेसर काउंट 4 और ये इसकी जो भी डिस्प्ले का आपका पूरा साइज बता रहा है कि ये डिस्प्ले का साइज होगा। तो यहाँ पे हमें स्टार्ट पे क्लिक करना है। स्टार्ट पे क्लिक करते ही यहाँ पे ये प्रोसेस में चला जाएगा। ये कहेगा यस, क्योंकि ये एडमिन एक्सेस के लिए पूछ रहा है तो हमने रिट्राई पे क्लिक कर दिया। यहाँ पे आपकी शो हो सकता है कि आपकी स्क्रीन ब्लैक हो गई हो, बट यहाँ पे यस और नो पूछा तो मैंने यस पे क्लिक किया। यहाँ पे एक्सेप्ट द एग्रीमेंट। तो अब ये देखिए Windows 10X emulator का प्रीव्यू यहाँ पे लोड हो रहा है। OS is starting, you can see that. अब ये Windows 10 हाइपर वी के थ्रू एज अ बैक एंड पे चल रहा है। तो यहाँ पे भी थोड़ा सा समय लेगा आपका लोड होने में, but let me pause this video. अगर कोई ऑप्शन आती है तो मैं इस वीडियो को दोबारा से रिज्यूम करूंगा। वेलकम बैक फ्रेंड्स। अब आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारा जो Windows 10 एमुलेटर पूरी तरह से लॉन्च हो चुका है। यहाँ पे जाके हम स्टार्ट पे जाके भी अपने जो भी हमें एप्लीकेशन यूज़ करनी है, जैसे कि हम एज पे जा रहे हैं तो अपना एज भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे एज लोड हो गया है आपका। इस ऑल डिपेंड कि आपके सिस्टम की क्या स्पीड है उससे रहेगा, और इंटरनेट की क्या स्पीड है जिससे आपकी इमेज डाउनलोड हुई है। और यहाँ पे आपका करंट टाइम भी दिखा रहा है, जैसे 140 140। यहाँ पे आप अपना अलग से भी ऑप्शन कर सकते हैं, जैसे फिट टू स्क्रीन आपको करना है, रोटेट करना है, या फिर यहाँ पे कोई भी आप एच पे जाके काम भी कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर हम फिट टू स्क्रीन करके देखते हैं तो यहाँ पे हमें सेंटर में आ गया है कि किसी इशू ना हो, जैसे कोई काम करने में मतलब तो सेंटर में सेट हो गया है। यहाँ से अपना इसको सेट भी कर सकते हैं।
डन। और यहाँ पे अगर हमें हमें और भी कुछ चीज़ें यूज़ करनी है, जैसे यहाँ पे टास्क व्यू में आ गया है, जैसे कि हम अपना यहाँ पे मेल्स खोलते हैं तो मेल्स भी खुलेगा। तो ये Windows 10 एमुलेटर पैक है, यहाँ पे हम अपना काम भी कर सकते हैं। अगर हमें कोई पे काम करना है तो एक वर्चुअल मशीन आपकी एक क्रिएट हुई है। तो जैसे कि हम यहाँ पे हम अपना I B M dot com ही खोलते हैं। सो लेट्स सी कि ओपन होता है नहीं होता। मीन्स की नेटवर्क की सेटिंग्स आई है नहीं आई इंटरनेट की, we can check also. So इसकी और इसके अलावा अगर हम यहाँ पे हम टास्क व्यू पे भी जा सकते अपना ये सेटिंग कर सक चेक कर सकते हैं कि कौन कौन से टास्क ओपन हैं अभी। तो ये सारा आपका, ये देखिए जैसे हमारा ईमेल, ये हमारा Microsoft एज अभी राइट नाउ ओपन है। तो it's all depends your internet speed की कितना स्पीड होगा, क्या उसकी सिस्टम की स्पीड है, तो ये इस पर डिपेंड करेगा। तो देखिए यहाँ पे आप देखते हैं यहाँ पे आईपी एड्रेस भी इसने उठा लिया है, एक ये वर्चुअल आईपी एड्रेस लिया है जो कि मेरे करंट नेटवर्क का नहीं है। तो आप इस एमुलेटर पे अपना ये एक वर्चुअल मशीन की तरह क्रिएट भी कर, करके अपना काम भी कर सकते हैं, या आप कोई ट्रस्टेड लिंक करने हो, कोई स्पैम एप्लीकेशन चेक करनी हो, सेम एज अ सैंडबॉक्स की तरह। बट सैंडबॉक्स में एकदम सेम ऑपरेटिंग सिस्टम बनेगा जो डेस्कटॉप पे चलता है। ये आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम आया, जैसे आपके आईपैड आईपैड कह रहा हूँ, जो आपके टैब्स आते हैं, टैब्स पे चलता है, अगर वो विंडोज़ वाला ओएस है तो वैसा चलेगा। तो ये चीज़ है इसमें। तो देखा दोस्तों कितना आसान था ये इंस्टॉल करना। मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी दी हुई जानकारी पसंद आई होगी और मेरा ये वीडियो भी पसंद आया होगा। अगर आप मेरे वीडियो को पसंद आया है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है। Thank you very much for watching this video. Thank you.